Hello students, welcome to commerce Adda247। बच्चों आज का जो सेशन होने वाला है, जो आज की क्लास होने वाली है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि क्लास 11 में आप पहुंच चुके हैं और कुछ स्कूल्स में अभी भी टाइम दिया गया होगा आपको अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का। तो अगर आप अभी भी कंफ्यूज हैं कि आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या होना चाहिए, आपके मेजर सब्जेक्ट जानने की आपको इच्छा होगी कि भाई मेरे क्या जनरल सब्जेक्ट्स हैं जो मुझे पढ़ने ही पढ़ने हैं, जिनमें कोई ऑप्शन नहीं है, और क्या कुछ ऑप्शन में मेरे पास वैरायटी रहेगी, क्या कुछ चॉइस रहेगी जो मैं चूज करके एक अच्छा करियर बना सकता हूं। अगर आपके मन में ये सारे ही क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये सारे ही डाउट्स आ रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि भाई इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं डिटेल्ड सब्जेक्ट एनालिसिस की कि क्या पढ़ना है सब्जेक्ट में। देखिए एक्चुअली में होता क्या है कि हम लोग क्लास 11 में जब आते हैं और commerce लेते हैं या पीसीएम लेते हैं या पीसीबी लेते हैं, तो बच्चों को एक बात तो क्लियर होती है कि भाई चलो मैंने स्ट्रीम ले ली, लेकिन उनको यही नहीं पता होता है कि भाई पढ़ना क्या है। तो इन बच्चों के लिए भी भाई जिन जिन बच्चों के मन में जिज्ञासा आती होगी, क्यूरियोसिटी आती होगी, एक कहीं ना कहीं उथल पुथल चलती होगी कि यार ये पढ़ क्या रहे हैं, ये है क्या एक्चुअली में, उनके लिए आज की वीडियो है। तो भाई आज की वीडियो समर्पित है टोटल commerce के क्लास 11 के सब्जेक्ट्स के लिए। ओके, तो सबसे पहले ए आता है, मतलब रोल नंबर में भी सबसे पहले कौन आता है, ए, मतलब ए नाम वाले बच्चे आते हैं। तो यहां भी अगर सब्जेक्ट की बात की जाए तो भाई ए से शुरू होता है Accountancy. एंड बेटा Accountancy में आपको क्या जानने को मिलता है भाई, Accountancy का मतलब आप इतना समझो कि बच्चों लेखा जोखा है ना। Accountancy का मतलब होता है हिसाब किताब, लेखा जोखा। जैसे पुराने जमाने में वो कहते हैं ना पाप पुण्य का लेखा जोखा, ठीक है, चित्रगुप्त बनाया करते थे लेखा जोखा, हिसाब करते थे पाप पुण्य का। तो बेटा वैसे ही वहां से चीजें चलती आई एंड फिर धीरे धीरे लोगों ने पैसों का हिसाब रखना, पैसा कमाना, पैसा क्या होता है उस पर बात आ गई। जब पैसों का हिसाब रखने लगे, ठीक है ना, उसको कहने लगे चलो भाई ठीक है वही खाता हो गया। और आज की डेट में उसको क्या बोल रहे हैं, Accountancy बोल रहे हैं, accounts बोल रहे हैं या अकाउंट बोल रहे हैं, ठीक है भाई। तो ये सारी चीजें, या अकाउंटिंग बोल रहे हैं। तो Accountancy में बेटा आपको क्या कर, क्या पढ़ना है, अकाउंटिंग एक ऐसी विधि है, Accountancy एक ऐसी विधि है जहां पे आपको रिकॉर्ड करना, क्लासिफाई करना और रिपोर्ट करना सिखाया जाएगा ट्रांजैक्शंस को। सर ये क्या बोल रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल बेसिक से बात बताता हूं। देखो मान लो आपकी कंपनी है, मैं मान लेता हूं मेरी कंपनी है, आप मान लो आपकी कोई कंपनी है। अब बेटा आपकी कंपनी में क्या होगा, सेल होगी, परचेज होगी, सेल होगी, परचेज होगी। आपको अगर बेटा कहीं लिखोगे नहीं, अगर कोई हिसाब नहीं मेंटेन करोगे तो भूल नहीं जाओगे। तो अगर मैं कहूं कि आज से एक साल पहले का मेरा कोई ट्रांजैक्शन है, कोई ऐसा चीज मैंने की थी, मान लो मैंने खरीदा था या बेचा था, तो हिसाब करना जरूरी है या नहीं है, आप खुद बताइए। आप कहोगे सर बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि फिर या ऐसे तो हमें पता ही नहीं लगेगा ना कि कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, क्या हमारे एसेट हैं, कितने हमारी लाइबिलिटीज है, पता ही नहीं लगेगा।
जैसे हमारे घरों में भी हमारी मम्मियाँ जो हैं वो घर का खर्चे का हिसाब लिख लेती हैं ताकि उनको पता रहे कि हाँ भाई इस महीने शादी का सीजन था तो कितना खर्चा हुआ, इस महीने होली आई है तो कितना खर्चा होगा, इस महीने दिवाली आ रही है, ईद आ रही है तो कितना खर्चा होगा। तो भैया Accountancy में हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, क्लासिफाई करते हैं, रिपोर्ट करते हैं अपने ट्रांजैक्शंस को। इसी के साथ साथ हम बेटा मैनेजमेंट को, अब कंपनी के मालिक को, अब देखो बेटा अकाउंटेंट तो कोई भी हो सकता है। मान लीजिए मैंने ट्वेल्थ पास कर लिया, बीकॉम कर लिया, मैं अकाउंटेंट हो गया। अकाउंटेंट बनाएगा अकाउंट और वो बताएगा मैनेजमेंट को, बोले तो कंपनी के मालिक को कि सर जी सर जी हमारी कंपनी का ये फाइनेंशियल स्टेटस है, हमारी कंपनी के पास अभी इतने पैसे बचे हुए हैं। आपने चार्टर्ड अकाउंटेंट का नाम सुना होगा, तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक ऐसी डिग्री है जिसको करके आप एक बहुत अच्छे अकाउंटेंट ही बनेंगे, पर भाई एक बहुत अच्छी डेसिग्नेशन पे चले जाएँगे, ठीक है ना। तो it provides feedback to management regarding the financial result and status of the organisation. Organisation में चल क्या रहा है, ऑर्गेनाइजेशन के एसेट कितने हैं, ऑर्गेनाइजेशन की लाइबिलिटीज कितनी है, वो आपको बताता है Accountancy. वो सारी चीजें आपको क्लास 11 में सिखाई जाएँगी कि किस प्रकार से हिसाब किताब मेंटेन करना है, जिसमें आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ाया जाएगा, बैलेंस शीट पढ़ाया जाएगा। जब आप क्लास ट्वेल्थ में चले जाएँगे तो अलग-अलग तरीके के अकाउंट्स पढ़ाए जाएँगे, पार्टनरशिप अकाउंट्स, कंपनी अकाउंट्स, तो ये सारी चीजें। ओके जी, अब बात करते हैं बच्चों Economics की। अब ये Economics क्या होता है? तो भाई देखो, Accountancy, Economics और Business Studies आपके तीन मेजर सब्जेक्ट्स हैं जो आप बदल नहीं सकते हैं चाह के भी, वो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे if you are a student of CBSE board या अदर कोई भी बोर्ड के हैं। तो Accountancy, Economics, Business Studies तो पढ़ना ही है। इसके साथ लैंग्वेज एक पढ़ना बहुत जरूरी है। अब हो सकता है आपके स्कूल में हिंदी या English पढ़ाई जा रही हो, जैसे मेरे स्कूल में English पढ़ाई जाती थी, ठीक है भाई। अब वो डिपेंड करता है कि आपका स्कूल कौन सा है, English मीडियम या हिंदी मीडियम, ठीक है भाई। तो वहाँ पे आपको एक लैंग्वेज जरूर पढ़ाई जाएगी क्लास ट्वेल्थ तक, that is English. तो अभी मान के चलते हैं भाई Economics क्या है। बेटा Economics का क्या मतलब होता है भाई, हमारी देश, आपने सुना होगा ना नरेंद्र मोदी कहते हैं हमारी देश की इकोनॉमी पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है दुनिया की। अभी अमेरिका गए थे नरेंद्र मोदी साहब, तो वहाँ पे उनकी कांग्रेस का संबोधन हो रहा था। संबोधन में कहा उन्होंने कि इंडिया दसवीं इकोनॉमी था और पांच छह सालों में इंडिया पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन चुका है, मतलब अर्थव्यवस्था बन चुका है। तो भैया इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि भैया Economics जो है वो पूरे देश का पैसे का हिसाब किताब करती है। पूरे देश में पैसा कहाँ आ रहा है, कैसे आ रहा है, कहाँ को जा रहा है, सर्कुलर फ्लो में पैसा कितना है, मतलब आपकी और हमारी जेबों में कितना पैसा पड़ा हुआ है, इसके बारे में बात करती है Economics. Economics is basically concerned with, Economics concern होती है बच्चों क्रिएशन, कंजम्पशन और ट्रांसफर ऑफ वेल्थ। वेल्थ मतलब पैसा। Okay, the study of economics encompasses the major areas of micro economics and macro economics. बेटा दो तरीके की Economics पढ़ने के लिए मिलेगी। मैक्रो Economics हमारे और आपके जीवन के ऊपर पढ़ाई करते हैं, मतलब कि मैक्रो Economics जो होते हैं वो क्या कर, वो क्या जानना चाहते हैं, इंडिविजुअल लेवल पे क्या इफेक्ट पड़ रहा है। और मैक्रो, मैक्रो में जहाँ पे ए आ रहा है, ये देखिए मैक्रो जहाँ पे ए आ रहा है, ये जानना चाहते हैं कि पूरी कंट्री का क्या हालात है।
माइक्रो Economics जानना चाहती है कि एक इंसान का क्या हालात है, इंडिविजुअल क्या चीजें चल रही हैं, है ना, इंडिविजुअल डिमांड, इंडिविजुअल सप्लाई। लेकिन मैक्रो Economics जानना चाहता है कि एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई पूरी कंट्री की। तो दो तरीके की Economics आपको पढ़ने के लिए मिलेगी। इसी के साथ क्लास ट्वेल्थ में आपको इंडियन इकोनॉमी भी पढ़ने को मिलेगी। बेटा यूपीएससी का सिलेबस उठा के देख लो, वहां पे भी इंडियन यूपीएससी मतलब जो लोग आईएएस बनना चाहते हैं वो यूपीएससी का पेपर देते हैं, वहां पे भी जो इंडियन इकोनॉमी पढ़ाई जा रही है उसका बेसिक यही है क्लास ट्वेल्थ की इंडियन Economics, जहां पे आपको इंडिया पाकिस्तान चाइना के रिलेशंस, इंडिया में फै-, फैलती हुई पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, आ, भाई जो लोग पढ़ाई नहीं कर पा रहे, जो लोग नौकरी नहीं कर पा रहे, उनके बारे में भी पढ़ाया जाता है। तो ये सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा हमारी Economics में। जैसे कि आरबीआई किस तरीके से काम करती है, आपने सुना होगा नोटबंदी हुई थी, डिमोनेटाइजेशन हुआ था, तो भाई आरबीआई किस तरीके से काम करती है। अभी हाल ही में 2000 के नोट भी बंद कर दिए गए। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या होता है, कॉमर्शियल बैंक्स क्या होते हैं, पैसा कैसे रन करता है पूरी इकोनॉमी में, कैसे घूमता है पैसा पूरी इकोनॉमी में, नेशनल इनकम क्या होती है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको इलेवेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास में मिलके Economics में पढ़ाया जाएगा। ट्रेड कैसे हो रहा है कंट्री के अंदर और दो कंट्री के बीच में, मतलब इंटर कंट्री और इंट्रा कंट्री। ओके जी, अब बात करते हैं बेटा मेरे सब्जेक्ट की जो मैं पढ़ाता हूं और वो है Business Studies. भैया ये Business Studies क्या होता है? सर Accountancy समझ में आ गई, खाता बनाते हैं, Economics समझ में आ गया, देश के हालात, अर्थव्यवस्था के बारे में बात करता है, और अब आता है Business Studies. तो बेटा Business Studies डील करता है बिजनेस से। भाई इंडिया का एक बहुत बड़ा पोर्शन हमारा बिजनेस करता है। कुछ लोग वर्किंग क्लास भी है और कुछ लोग बिजनेस करते हैं। आजकल एंटरप्रेन्योरशिप का नाम बड़ा आपने सुना होगा। आजकल आपने बिजनेस पे जो इंडियन यूथ का जो जोर पड़ता जा रहा है, जो लोग बिजनेस करना चाहते हैं उसका बड़ा नाम सुना होगा, मतलब ट्रेंड में है, फैशन में, हॉट टॉपिक एंटरप्रेन्योरशिप। किसकी वजह से है भाई? एक शो आया था शार्क टैंक इंडिया, उनकी वजह से है। इंस्टाग्राम व्हाट्सएप की वजह से भी है, क्योंकि भैया अश्नीर ग्रोवर जैसे लोग रील्स बना बना के लोगों को कहीं ना कहीं मोटिवेट जरूर करते हैं कि भैया हमसे सीखो, हम, हम बन गए तो तुम क्यों नहीं बन सकते हो, हमने जीरो से शुरू किया तो हम बड़े बिजनेसमैन बन गए, बीस हजार बाईस हजार करोड़ की कंपनी बना दी तो तुम क्यों नहीं बन सकते हो। तो भैया कंपनी कैसे बनाए, बनेगी? Partnership, company, sole proprietorship, internal trade, international trade, इन सब के बारे में आपको Business Studies में पढ़ने के लिए मिलेगा। E commerce, auxiliaries to trade, business क्या होता है, बिजनेस की एक्टिविटी क्या क्या है, क्या फीचर्स हैं, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती हैं, ये सारी चीजें आपको class 11 में पढ़ने को मिलेगी। और बेटा अगर क्लास ट्वेल्थ की बात की जाए तो आपको मैनेजमेंट से रिलेटेड चीजें पढ़ने को मिलेंगी कि भैया मैनेजमेंट कैसे काम करता है, मैनेजमेंट के क्या प्रिंसिपल्स हैं, प्लानिंग क्या होती है, ऑर्गेनाइजिंग क्या होती है, पैसों का management, that is financial management. ये जो आपने स्टॉक मार्केट का नाम सुना होगा, पापा रात में न्यूज देखते होंगे तो रात में न्यूज में चलता होगा ना, सेंसेक्स 200 अंक गिरा, बाजार बंद हुआ गिरावट के साथ, तो वो फाइनेंशियल मार्केट आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। जागो ग्राहक जागो, ये आपने सुना होगा डीडी नेशनल में। तो बेटा ये क्या है, जागो ग्राहक जागो, कंज्यूमर एजुकेशन के बारे में पढ़ने को मिलेगा कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में। तो कहीं ना कहीं भैया जो रियल लाइफ से रिलेटेड चीजें हमारे पूरे इंडिया में हो रही हैं वो हमको पढ़ना है commerce में, चाहे वो Accountancy हो, चाहे वो Economics हो, और चाहे वो Business Studies हो। तो बेटा Business Studies की बात किया जाए तो इसको बिजनेस भी कहा जाएगा। यहां पे हम लोग क्या पढ़ते हैं, बिजनेस के अलग-अलग प्रिंसिपल पढ़ते हैं, मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स पढ़ते हैं, Economics के प्रिंसिपल पढ़ते हैं। इसी के साथ साथ इसके कुछ कंबाइंड एलिमेंट्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, फाइनेंस के, मार्केटिंग के, ऑर्गेनाइजेशनल स्टडीज के, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट। ठीक है भैया, आजकल एक नया रिसोर्स आ चुका है, ह्यूमन रिसोर्स। बेटा आज से 100 साल पहले जाएंगे ना तो लोगों को जानवरों की तरह ट्रीट किया जाता था, लोगों को रिसोर्स नहीं माना जाता था। आज की डेट में जितना बड़ा रिसोर्स ये पैसा है, उतना ही बड़ा रिसोर्स इंसान भी है। अगर इंसान आपकी ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा आएगा तो काम अच्छे से होगा, ऑर्गेनाइजेशन तरक्की करेगी। तो अकाउंट्स, Business Studies और, और Economics मिलके बनाते हैं कॉमन के तीन मेजर सब्जेक्ट, जैसे पीसीएम में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, जैसे बायोलॉजी में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। तो अकाउंट, बिजनेस, Economics की बहुत जो रोल है बेटा वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इस केस में। अब आते हैं, बात करते हैं Informatics Practices की। बेटा ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है। ऑप्शनल सब्जेक्ट बेसिकली स्कूल में दो तीन दिए जाएंगे, हिंदी और Mathematics, Informatics Practices. पहले तो ये देख लेते हैं भाई कितने तरीके के ऑप्शनल सब्जेक्ट आप लोग को ऑफर किए जाएंगे आपके स्कूल में। तो बेटा अगर ऑप्शनल सब्जेक्ट की बात करें तो Mathematics स्कूलों में ऑफर किए जा रहे हैं आजकल। आजकल बड़ा हॉट टॉपिक है एंटरप्रेन्योरशिप, ये सीबीएसई बोर्ड की तरफ से ऑफर किया जा रहा है। Informatics Practices बोले तो कंप्यूटर ये दिया जा रहा है, कंप्यूटर साइंस आपको दिया जा रहा है, फिजिकल एजुकेशन दिया जा रहा है, and other languages, fine arts भी दिया जा रहा है कुछ कुछ कॉलेजेस में, जहां पे साइकोलॉजी वगैरह की पढ़ाई भी हमको देखने को मिलती है। परंतु ये बेटा आपके स्कूल के ऊपर डिपेंड करता है, आप जिस स्कूल में होंगे उस स्कूल में क्या ऑप्शनल सब्जेक्ट चल रहे हैं। जैसे मेरे स्कूल में मैंने आपको बताया कि तीन सब्जेक्ट थे, Mathematics, Informatics Practices और हिंदी, ठीक है ना, अदर लैंग्वेज में आ जाता है हिंदी। तो मैंने पांच सब्जेक्ट की पढ़ाई की, Accountancy, Business Studies, Economics, English और आपकी Informatics Practices, जहां पे मुझे जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में पढ़ाया गया था। ठीक है, अगर आज के सीबीएसई बोर्ड के सिलेबस की बात करें तो Informatics Practices का जो सिलेबस है उसमें पढ़ाया जा रहा है पाइथन। बस चेंज इतना ही है, मैंने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जावा पढ़ा था, आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में पाइथन पढ़ना है। पाइथन के साथ साथ आपको डाटाबेस कंसेप्ट पढ़ाए जाएंगे, है ना, कीवर्ड्स, आइडेंटिफायर्स, ये सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी। आपको एसक्यूएल बोले तो स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी। आपको पाइथन अब जानना ये जरूरी है। अच्छा एक चीज और कि भैया कंप्यूटर के हो, कंप्यूटर के अंदर होने वाले एमर्जिंग ट्रेंड्स क्या हैं, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह की थ्योरेटिकल नॉलेज भी आपको यहां पे दी जाएगी। ठीक है, अब आप कहेंगे सर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हम तो एचटीएमएल भी नहीं कर पाते थे क्लास टेंथ तक। बेटा डरने की बात बिल्कुल नहीं है, बहुत ईजी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, बेसिक लेवल की आती है। आपको चार कोडिंग के एल्गोरिदम समझने एंड एक बार आपको दिमाग में अंदर बैठ गया फिर आपको जो कोडिंग मिलती जाएंगी वो आप इजीली करते जाओगे।
और believe me informatics practices is very scoring subject. सत्तर नंबर का पेपर आता है, तीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है, आपके स्कूल में होगा। तीस में से तीस मान लो स्कूल में मिल गए, बचे सत्तर नंबर, उसमें से साठ नंबर की तो कोडिंग आ जाती है, आती है तो आती है, नहीं आती है तो बच्चा जीरो, लेकिन आती है तो पूरे साठ नंबर कोडिंग से निकल के आते हैं। और आएगी कैसे बेटा, पढ़ने से आएगी, बहुत बेसिक सी बात है। और इलेवेंथ की भी वही कोडिंग है, ट्वेल्थ की भी वही कोडिंग है, बहुत ज्यादा चेंजिंग नहीं होती है। अब भैया पाइथन क्या होती है? बेटा पाइथन एक क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। क्या है पाइथन? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ऐसी लैंग्वेज जो कंप्यूटर समझता हो। हमारी English और हिंदी कंप्यूटर नहीं समझता है, कंप्यूटर जावा, पाइथन ये सब समझता है। तो पाइथन क्या है, एक ऐसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिससे कि वेबसाइट्स बनती हैं, सॉफ्टवेयर्स बनते हैं, ऑटोमेटेड टास्क बनते हैं, डाटा एनालिसिस भी होता है। Python is generally purpose language, meaning it can be used to create a variety of different programs and is, uh, is not specialized for any specific problem. बेटा जो पाइथन लैंग्वेज है वो अलग-अलग प्रोग्राम्स को बनाने के लिए है, सिर्फ एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए नहीं है। इसी के साथ आपको बताता हूं कि एक एग्जांपल दे देता हूं। मान लो बेटा मेरी दुकान है और मेरी दुकान में ऐसा कहा गया, मान लो कि जो लोग, जो लोग एक लाख का सामान खरीदेंगे उनको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, जो लोग दो लाख का सामान खरीदेंगे उनको मिलेगा फोर्टी परसेंट डिस्काउंट, जो लोग दस लाख का सामान खरीदेंगे उनको मिलेगा फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट। ये आपने भी देखा होगा कि भैया चार सौ का खरीदे तो ये डिस्काउंट वो डिस्काउंट। तो बेटा अब यही मान लो मेरी दुकान है तो मैं इसकी क्या बना दूंगा, मैं इसकी कोडिंग कर दूंगा, ठीक है। अब जैसे ही मैं सिस्टम में अमाउंट डालूंगा अपने आप डिस्काउंट कट के बिल निकल आएगा। जो आप लोग बिल निकलते हुए देखते हो ना, उसके पीछे इन्हीं प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस का हाथ होता है, ठीक है भाई। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अब भैया ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज कैसे करें, सर ये कंफ्यूजन आपने अभी तक दूर नहीं की, तो बेटा अब इसी के बारे में बात करने वाला हूं। अगर commerce विद मैथ्स है, हिंदी है या Informatics Practices है, मेरा आपको अपना सजेशन ये रहेगा कि मैथ्स और हिंदी ना ले। इसके अलावा आप क्या ले सकते हैं, Informatics Practices ले सकते हैं। हाँ, अगर किसी बच्चे को, अ, यूपीएससी वगैरह ट्राई करना है एंड लैंग्वेज हिंदी रखनी है या हिंदी मीडियम का बच्चा है तो हिंदी ले सकता है। अब सर हिंदी लेने के लिए मना क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बेटा हिंदी का जो पेपर आता है वो बड़ा लेंदी आता है, बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आती है। मैथ्स के पेपर में क्या होगा बेटा, मैथ्स और Accountancy आपके दो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट हो जाएंगे जो आपको परेशान करेंगे। भाई मैथ्स और Accountancy दो न्यूमेरिकल सब्जेक्ट हो जाएंगे जो आपको परेशान करेंगे क्लास 11th और ट्वेल्थ में। इसलिए कहना चाह रहा हूं कि मैथ्स से बच के रहें। अब जो एक आपके दिमाग में डाल दिया गया है ना कि मैथ्स अगर नहीं लोगे तो कुछ नहीं होगा जीवन में, बेटा उस बात को बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि एक पेपर ऐसा नहीं है जहां पे ऐसा बोला जा रहा है कि commerce विद मैथ्स वाले बच्चे को ही नौकरी मिलेगी। अगर सरकारी जॉब की बात करूं, गवर्नमेंट जॉब की बात करूं, तो बेटा एक भी पेपर सिंगल ऐसा नहीं है कि भैया जहां पे यह बोला जा रहा हो कि commerce विद मैथ्स वाले बच्चे को ही नौकरी दूंगा, नहीं तो नहीं दूंगा।
और वैसे भी आपको यह बात बता देता हूं कि commerce लेने के बाद आप बीटेक नहीं कर सकते हैं, चाहे आप मैथ्स लें चाहे आप मैथ्स ना लें। आप बीएससी नहीं कर सकते हैं, चाहे आप मैथ्स लें चाहे आप मैथ्स ना लें। ये बात समझ लीजिए। कुछ लोगों को लगता है कि commerce विद मैथ्स ले लूंगा तो बीटेक कर पाऊंगा, commerce विद मैथ्स ले लूंगा तो बीएससी कर पाऊंगा, कतई नहीं कर पाएंगे, चाहे किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी की बात करें। बीटेक के लिए पीसीएम साइट का होना जरूरी है, बीएससी के लिए पीसीएम साइट का होना जरूरी है। तो अब आप मुझे बताइए, ना गवर्नमेंट जॉब में काम आ रही है मैथ्स, ना आपके बीटेक बीएससी में काम आ रही है मैथ्स। कंप्यूटर के लिए मैं क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि कंप्यूटर कंपैरेटिवली इजी सब्जेक्ट है, आगे आपके काम भी आएगा, जावा वगैरह की, पाइथन वगैरह की नॉलेज भी रहेगी। एंड इसके साथ आपको एक बात और बताना चाहता हूं कि बेटा अगर आप commerce विद आईपी लेके पढ़ते हैं तो ये चांसेस हो जाते हैं अलग-अलग कॉलेज या यूनिवर्सिटीज में कि आप बीसीए कर सकें। BCA stand for bachelors of computer application. उसके बाद आप एमसीए कर सकते हैं, मास्टर्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, अगर आपको अपनी फील्ड जो है, अ, कंप्यूटर्स की लाइन में बनानी है तो ये इसका फायदा हो जाता है Informatics Practices का, जिसको कंप्यूटर भी बोला जाता है। तो अब बच्चों डिसाइड आपको करना है, मैंने आपको सारे पहलू बता दिए, सिक्के के दोनों पहलू। हिंदी लेंगे तो क्या होगा, मैथ्स लेंगे तो क्या होगा, Informatics Practices लेंगे तो क्या होगा। कंपैरेटिवली थ्योरी, अ, इजी सब्जेक्ट है, आपको एक बार दिमाग में कोडिंग घुस गई, एल्गोरिदम घुस गए, उसके बाद दुनिया की कोई भी कोडिंग होगी है ना, वो आप कर लोगे। जैसे बेटा आपको प्लस करना आ गया, जोड़ना आ गया, अब दो प्लस टू प्लस टू करना हो तो भी आता है, अगर मान लो बहुत बड़ी डिजिट हो, सौ प्लस नब्बे करना हो तो भी प्लस करना आता है, समझ रहे हो, हमको प्लस करना आता है, डिजिट कोई भी दो, समझ रहे हो बेटा। वैसे ही कंप्यूटर होता है, कोडिंग का एल्गोरिदम आ गया, कोडिंग कोई भी दो कर लोगे, ठीक है। इस वजह से इसको मैं रिफर कर रहा हूं, ठीक है भाई। तो ये सारी चीजें आप बेटा समझ गए होगे कि भाई क्या-क्या चीजें इसमें होनी चाहिए, ठीक है बच्चों। तो आज की क्लास यहीं तक, फिर मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। I hope कि आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। Thank you very much for joining the session. एक बात और सुनते जाइए कि डिसीजन आपका है, डिसीजन आपको लेना है। Commerce विद मैथ्स लें, commerce विद कंप्यूटर लें, commerce विद हिंदी लें, जो भी लें, बस अच्छे तरीके से पढ़ाई करें और वो सब्जेक्ट लें जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, ठीक है, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो वो सब्जेक्ट लें। ज-, भाई जैसे मैंने यहां पे लिखा भी हुआ है कि commerce with maths, Hindi, informatics practices according to career and interest. बेटा आपको लगता है आपको बीसीए में करियर बनाना है तो कंप्यूटर्स लीजिए, अगर आपको लगता है आपको हिंदी की फील्ड में क-, अ, अपना वो बनाना है करियर तो हिंदी लीजिए, अगर आपको लगता है नहीं नहीं मैथ्स मुझे बहुत अच्छे से आती है तो आप मैथ्स भी ले लीजिए। इसके अलावा अपने इंटरेस्ट के हिसाब से लीजिएगा। मेरा यह मानना है कि मैथ्स लेके फेल होने से अच्छा मैं कोई आसान सा सब्जेक्ट लेके टॉप कर जाऊं। जब मैंने commerce लिया था तो मैंने यही सोचा था कि commerce लेके फेल, अ, मैथ्स लेके फेल होने से अच्छा मैं commerce लेके टॉप कर जाऊं। तो टॉप तो नहीं, लेकिन हाँ बेटा अच्छे नंबर, अ, अच्छे नंबरों से पास जरूर होता था, ठीक है भाई, अच्छे खासे नंबर से पास होता था, तो एक मन में भी सेटिस्फैक्शन होता था। इस थिंकिंग के साथ अगर आप चलेंगे तो बिल्कुल ज्यादा सक्सेसफुल हो पाएँगे लाइफ में, है ना। फिर उसके बाद ट्वेल्थ के बाद आप कोई डिग्री कर लीजिएगा। चलिए तब तक ले बेटा नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करते रहिए, जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ऐसी हँसते रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।